जैसे राशन वितरण की बात करें तो राशन वितरण विक्रेता होता है, वो इस तरह से बात करता है कि भाई हमें वहीं से कम मिल रहा है, हम कम देंगे, वो हमेशा कटौती कर लेता है।
किसान परेशान है। गौशाला खुलवाई है तो मैंने स्थिति का है? पहुँचाए दे वहाँ थोड़ी भूखी मरते हुए।
और रही बात जो भर्ती की और अतिक्रमण की बात करें तो अतिक्रमण के लेवल पर बात करें तो एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है। एक अतिक्रमण जो कर रहे हैं सभी लोगों के लिए समान अधिकार वाली बात होनी चाहिए, समान नियम होने चाहिए कि जो व्यक्ति आ, सरकार में है उस व्यक्ति का अतिक्रमण कितना भी है उसे बिल्कुल नहीं हटाया जा रहा है। उसे समुदाय का है उसे टारगेट किया जाता है और तो उसको आ, मकान तोड़ दिए जाते हैं।
तो और दूसरे नंबर ये है कि जे जनप्रतिनिधि जितने जाते हैं चुन करके, जे जैसे आप लोग आए हैं ऐसे ही गाँव गाँव चौपाल लगाएँ तो सब लोगों की समस्या सुने तो कोई दिक्कत नहीं आवे कहीं।
क्यों आए दिन जो शिक्षा है, शिक्षा बढ़ती जा रही है लेकिन रोजगार नहीं मिल पा रहे हैं, तो हम उत्तर प्रदेश को बेरोजगार का नाम दे सकते हैं।
उत्तर प्रदेश में yogiadityanath की सरकार के 100 दिन पूरे हो गए हैं। इस योगी सरकार टू में जो नई योजनाएँ लागू की गई हैं, उन योजनाओं के अंदर गांव तक कितना लाभ पहुंच पा रहा है, इसके लिए हम एक मलपुरा गांव में आए हैं जो अपने आप में खास है। और इसकी खासियत ये है कि ये बहुत संपन्न गांव है और यहाँ के लोग बहुत बेबाकी से अपनी बात हमेशा हर जगह पर रखते हैं। और यहाँ पर जो पार्क, अवैध पार्किंग की समस्या, अतिक्रमण की समस्या, मुफ्त राशन की जो बातचीत हुई थी और लैपटॉप बांटने की बात थी, इसके अलावा अन्य जो योजनाएँ हैं जैसे पुलिस भर्ती की योजना है, उन सभी विषयों पर लोग अपनी बात कहने के लिए तैयार हैं। और उनसे ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो सरकार से क्या उम्मीद रखते हैं और सरकार की योजना या धरातल पर किस स्थिति में आ पाई हैं। आपका क्या नाम है?
मैं चौधरी हिम्मत सिंह हूँ, ग्राम प्रधान मलपुरा।
अच्छा, ये बताइए, ये yogiadityanath की जो सरकार चल रही है, इस सरकार के अंदर जो योजनाएँ लागू की गई, जैसे मुफ्त राशन है, दो गैस सिलेंडर फ्री देने की बातचीत है, अवैध अतिक्रमण हटाने की बातचीत है, तो इन चीज़ों पे गांव में क्या इम्प्लीमेंटेशन हुआ, इसका किस तरीके से लागू की गई हैं, लागू हुई हैं, नहीं हुई हैं, क्या चल रहा है यहाँ पे?
राशन, मुफ्त राशन की जो वायदा सरकार ने किया था, सरकार अपनी ओर से उस पर खरी उतर रही है। गरीबों को मुफ्त राशन दिया जा रहा है। आज भी हमारे गांव में राशन का वितरण हुआ था, उसमें एक किलो चना, रिफाइंड नमक और पाँच किलो मिला करके गेहूं और चावल मिला करके दिया गया है। तो मुफ्त राशन का लाभ जो है हमारे गांव के सभी गरीबों को मिल रहा है। और जो गैस वाली जो योजना है वो उन्होंने घोषणा की थी होली और दिवाली के लिए, तो वो जो है होली और दिवाली पर एक एक गैस सिलेंडर मिलेगा, वो आगे के लिए बात है। और अतिक्रमण जो सरकार का जो लक्ष्य था अतिक्रमण हटाने का, तो उस पर जो है बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिया जो है सरकार कर रही है, काम कर रही है। और लोग अतिक्रमण भी अपने आप स्वयं भी हटा रहे हैं और माफिया में भी भय व्याप्त है कि हमें अब जो भी ज़मीन हमने सरकारी घेरी है उससे हम हट जाएं।
जी।
तो ये आपका मानना है और इसी बात के ऊपर इनसे आगे चर्चा को बढ़ाते हैं। आपका क्या नाम है?
अशोक धनगर।
ये ये बताइए, जो माफिया है अतिक्रमण किए हुए हैं और जो राशन की योजना चल रही है, गैस की योजना है और भर्ती की योजना है, इन सब पे गांव के अंदर क्या स्थिति चल रही है, सरकार की ये योजना किस तरह से गांव में चल रही है, कितना इसकी हकीकत क्या है?
दरअसल राशन की वहाँ बात करते हैं तो राशन वहाँ से पूरा जो योजना चलती हैं तो ग्रामीण पर आकर के, धरातल पर आकर के उन योजनाओं को धता कर दिया जाता है। जैसे राशन वितरण की बात करें तो राशन वितरण विक्रेता होता है, वो इस तरह से बात करता है कि भाई हमें वहीं से कम मिल रहा है, हम कम देंगे, वो हमेशा कटौती कर लेता है। तो धरातल पर वो होता नहीं है। दूसरा अन्य योजना की बात करें तो चावल कर दिया है। हम उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, हमारा चावल कम खाया जाता है, बच्चे पसंद करते हैं। हमें गेहूं की, जब गेहूं दिया जा रहा था तो गेहूं क्यों नहीं दिया जा रहा, चावल क्यों दिया जा रहा है? यहाँ कहीं ना कहीं घोटाले की बात की जाती है। और रही बात जो भर्ती की और अतिक्रमण की बात करें तो अतिक्रमण के लेवल पर बात करें तो एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है। एक अतिक्रमण जो कर रहे हैं सभी लोगों के लिए समान अधिकार वाली बात होनी चाहिए, समान नियम होने चाहिए कि जो व्यक्ति आ, सरकार में है उस व्यक्ति का अतिक्रमण कितना भी है उसे बिल्कुल नहीं हटाया जा रहा है। उसे समुदाय का है उसे टारगेट किया जाता है और तो उसको आ, मकान तोड़ दिए जाते हैं। अभी तक का जो आया है वो विशेष समुदाय के ऊपर कर रहे हैं। रही भर्ती की बात तो अग्निवीर की बात करें हम, जब बहुत दो साल से हमारी भर्ती नहीं हुई है फोर्स में, और अग्निवीर की बात कही है इन्होंने, तो ये कोई आंदोलन कोई पार्टी नहीं चला रही है, कोई विशेष नहीं चला रहे। बच्चे आप वास्तव में रुष्ट हैं कि चार साल के लिए हम जब जाएंगे तो चार साल।
नहीं, अग्निवीर तो ये केंद्र सरकार का मामला है, बात हो रही है योगी सरकार के सौ दिन पे।
जी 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 जी
ये पुलिस पुलिस की भर्ती ने दस हज़ार की निकाली गई थी और सब था, उन सब चीज़ों को लेके गांव में क्या स्थिति चल रही है उस पर बात हो रही है।
जी जी
तो ये विषयांतर हो जाएगा अगर आप इस बात को कहें तो।
जी जी जी
इसके ऊपर गांव में क्या स्थिति है और क्या आप सरकार से चाहते हैं उसके ऊपर बताइए।
हम भर्तियों की बात करें तो जितने भी योगी सरकार जो फर्स्ट में जो भर्ती कराई थी, अब सौ दिन पूरे होने जा रहे हैं, कोई भी भर्ती में ऐसा कोई बात नहीं थी कि जिसमें पेपर लीक नहीं हुआ हो। पेपर लीक करके नाम पर जब पुनः कराया जाता है, फिर कोर्ट में चला जाता है, लोगों को वास्तव रोजगार नहीं मिल पा रहा है। रोजगार के साथ बच्चों के साथ बड़ा खिलवाड़ हो रहा है। क्यों आए दिन जो शिक्षा है, शिक्षा बढ़ती जा रही है लेकिन रोजगार नहीं मिल पा रहे हैं। तो हम उत्तर प्रदेश को बेरोजगार का नाम दे सकते हैं।
ये आपका मानना है। इनके आगे बुजुर्ग लोग भी खड़े हैं इस गांव के, जो अपनी एक खास पहचान रखते हैं यहाँ पर। आपका क्या नाम है?
हिम्मत सिंह।
अच्छा, ये बताइए गांव के अंदर के ये जो फ्री की योजना है, राशन की, गैस की है और पुलिस के भर्ती की है, अतिक्रमण की है, माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की है, ये सब जो योजनाएं उत्तर प्रदेश सरकार की चल रही है, गांव में कितना असर दिख रहा है और क्या चीज़ है जो अभी तक गांव में नहीं दिख रही है और जो दिखनी चाहिए?
गांव में साहब गल्ले वितरण की बात तो बढ़िया चली है खूब।
अतिक्रमण वाली बात है तो वैसे तो भय लगे हुए लोग आगन ने, जो पहले है गए वो है गए, बाकी बाद में कोई आगे बढ़ने की कोशिश ना कर रहा। बढ़ती वाली बात तो बच्चा कुछ परेशान होते हैं भाई। अच्छा, दूसरी समस्या किसान जो बेहद समस्या है गाय न की, बिना के मार बहुत परेशान है। आज भी स्थिति ये है कि सैकड़ों गाय खुली घूम रही हैं, किसान परेशान है। गौशाला खुलवाई है तो मैंने स्थिति का है, पहुँचाए दे वहाँ थोड़ी भूखी मरते हुए फिर निकाल देते या आए दिन फिर छोड़ देते। तो या तो वो छोड़ने वाले दंडित किए जाए, चिन्हित किए जाए वो लोग, जब ये रुकावट हुई उन यह सब काम नहीं चला, सब फसल बर्बाद है जाते, किसान परेशान है आबाद लेके नहीं। ये समस्या गाँव में बहुत ज़्यादा है।
तो जो गा, गायों अन्ना जानवरों को लेकर के जो एक बातचीत की गई थी उसका क्या असर चल रहा है इस समय?
अभी तो कोई ऐसा असर खास आया ना आती, भेजी या प्रधान ने दो दफ़े कोशिश करके नहीं यहाँ पहुँचवाई बेचारे ने पचास पचास सौ सौ गाय कोशिश करिए अपनी दम पे, फिर भी की है जाते। जब तक कड़ाई नहीं होगी अब ये कहाँ कहाँ व्यवस्था करें। तो यहाँ पे विशेष ध्यान ये है, हम हम ही दोषी हैं, हम गाय छोड़ते हैं तो हमको दंडित किया जाए, ठीक है, यहाँ पे विशेष ध्यान दिया जाए। जब ये समस्या हल होगी उनकी काकुल गाय ने पीछे भाजेंगे, ठीक है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम पूरन सिंह है।
पूरन सिंह जी, क्या जो आप बात कही है इससे आप सहमत हैं या अपनी कुछ अलग बात कहना चाहें?
हाँ, हम गाँव के बारे में कुछ बात कहेंगे। हमारे गाँव में सबसे ज़्यादा परेशानी नाले की है। इससे मच्छर और बीमारी अतिक्रमण बहुत है नाले के पास। इसका कोई सुधार ऐसा होना चाहिए, या तो ये पक्का हो या इसकी सफाई प्रतिदिन हो, ऐसा कोई नियम बनना चाहिए। तालाबों की और इनकी सफाई बहुत ज़रूरी है। गाँव में ये परेशानी बहुत है।
तो उत्तर प्रदेश सरकार की जो योजनाएं चल रही हैं, ये योजनाएं आपके गांव में किस तरीके से चल रही हैं और क्या स्थिति है उनकी?
और योजनाओं से सब लोग संतुष्ट हैं, लेकिन ये नाला पोखर इनसे संतुष्ट नहीं है लोग। इनसे परेशानी होती है बहुत, बीमारी बढ़ती है, मच्छर भी बहुत पैदा होता है, सफाई नहीं होती कभी।
आपका क्या नाम है?
धर्मेंद्र उपाध्याय।
आपका क्या कहना है इन सवालों?
सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से सेवा, सुशासन और संकल्प पर समर्पित योगी जी की सौ दिन की सरकार की मैं उनको बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। और जिस तरीके से हमारे साथी भाई ने कहा कि एक विशेष समुदाय पर अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई चल रही है, ऐसा मेरा मानना नहीं है। अभी कुछ दिन पहले एटा में एक वो विशेष समुदाय के लोग नहीं थे।
नहीं, आप अपने गांव के बारे में बताइए। यहाँ पे उत्तर प्रदेश सरकार की जो योजनाएं चल रही हैं उनकी क्या स्थिति है और क्या आपको लगता है कि और होना चाहिए?
स्थिति ये है, मार्केट में जाम की समस्या काफ़ी रहती थी। जब से योगी जी ने आदेश दिया है अतिक्रमण हटाने का, कुछ लोग जागरूक होकर अपने आप अपना अतिक्रमण हटा रहे हैं, कुछ लोग पुलिस अपने सहयोग से हटवा रही है और काफ़ी लाभ है, जागरूक है, लोग जागरूक भी हो रहे हैं, जाम की समस्या का समाधान हो रहा है, लोगों को आवागमन में सुगमता आ रही है, जो जाम में फंस जाते थे, जाम में फंसने की समस्या नहीं आ रही है।
जो उत्तर प्रदेश सरकार की योजनाएं खेत खलिहान को लेके चली हैं, जिसमें लोन मेले और ये सब चीज़ें लगाए गए और रोज़गार की भी बात की गई है, आपके गांव के अंदर इसका कितना असर दिखता है और क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है जो आप चाहते हैं कि सरकार को ये करना चाहिए?
देखो, सरकार तो आती है और जाती है, और सरकार ये भी आई है और सरकार आती है, अच्छी योजना लेके आती है कोई ना कोई, लेकिन उसमें कमियाँ हैं कुछ कि उनका पीछा नहीं किया जाता है। जैसे किसान सम्मान निधि, एक बार सम्मान निधि मिलेगी आदमी को, उसके बाद दोबारा से फिर उसको आधार कार्ड मांगा जाता है, दोबारा से फिर वही प्रक्रिया पूरी की जाती है उसकी। जब एक बार जब मिल गई है तो दोबारा उसके मतलब ही नहीं पड़ता उनका। तो और दूसरे बात यह है कि जे जनप्रतिनिधि जितने जाते हैं चुन करके, जे जैसे आप लोग आए हैं ऐसे ही गाँव गाँव चौपाल लगाएं तो सब लोगों की समस्या सुने तो कोई दिक्कत नहीं आए कहीं। यही है हमारा तो सरकार।
आपका क्या कहना है?
मेरा यो योगी जी टू की सरकार जो चल रही है वो सारी योजनाएं क्रियान्वित हैं। बाकी की गांव स्तर पर पिछले एक साल से गांव में काफ़ी परिवर्तन है, क्योंकि इसको विशेष दर्जे का गांव घोषित कर रखा है, तो काफ़ी योजनाएं अमल में लाई गई हैं और चल रही हैं।
मतलब सरकारी स्तर पे कोई इस गांव के अंदर ऐसा नहीं दिख रहा है कि कोई परेशानी चल रही हो?
नहीं, परेशानी के नाम पे अभी कोई चीज़ नहीं है ऐसी। बाकी का समस्याओं का समाधान स्थानीय स्तर पर भी हो जाता है, अगर आवश्यकता पड़ती है तो शासन स्तर पर भी सारे समाधान हैं।
आपका क्या कहना है?
जी, हमारी ग्राम सभा तो ऐसे समझी जैसे आदर्श ग्राम सभा है और यहाँ तो बहुत ही अच्छा है सब। योगी जी ने सब कुछ अच्छा कर रखा है।
आदर्श कैसे?
यहाँ कोई समस्या ही नहीं है किसी भी तरह की, और होती भी है तो वो हल की जाती है, चाहे प्रधान द्वारा की जाए या गांव के संभ्रांत लोगों द्वारा की जाए, हल कर ली जाती है सामाजिक स्तर से, और अच्छा है यहाँ।
इस बातचीत में एक दिव्यांग भाई भी आए हुए हैं, उनसे बात करना भी बहुत ज़रूरी है। आपका क्या नाम है?
रामेश्वर बघेल मेरा नाम है।
अच्छा, ये बताइए कि उत्तर प्रदेश सरकार की जो योजनाएं चल रही हैं उनके बारे में आपको जानकारी है?
हाँ, जानकारी है थोड़ी बहुत।
गांव में तो वो योजनाएं agra गांव में किस तरीके से चल रही हैं, क्या कमियां हैं और या सब कुछ सही चल रहा है?
मैं राशन की और जो छोटी मोटी हैं उन सब की व्यवस्थाएं देखी हैं, बिल्कुल दुरुस्त हैं। एक मैं अपनी तरफ से बताना चाहूँगा कि दिव्यांग हम लोगों को एक विशेष नाम दिया गया दिव्यांग दिव्यांग। उसके साथ ही मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा कि 2014 से पहले योगी वन में और टू में हमारे लिए क्या हुआ कि हम लोगों को तीन सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये पेंशन मिलती थी। आज वो पेंशन वन और टू में पंद्रह सौ रुपये होने जा रही है, एक हज़ार हम लोगों को आ रही है। और पहले होता था कि पेंशन छः महीने आई, साल भर नहीं आई, एक बार आई, एक बार नहीं आई साल में। तीन महीने बाद हमारे अकाउंट में जब टाइम होता है बिल्कुल पैसा आ जाता है। और हमारे छोट इस गांव में लगभग अस्सी दिव्यांग लोग पेंशन ले रहे हैं। और जिस प्रकार से पें, पेंशन पहले केवल तीन या चार तरीके के विकलांगों को मिलती थी, दिव्यांगों को मिलती थी, अब वो इक्कीस प्रकार के दिव्यांगों को मिलती है। ये सब चीज़ें हम लोगों के लिए की गई हैं। और आप देख रहे हो कि मैं जिस पे बैठा हूँ, ये एक मोटराइज गाड़ी है, बैटरी वाली है, तो पेट्रोल बच रही है, सारी चीज़ें बच रही हैं और इससे हम कहीं भी आ जा सकते हैं। तो मैं तो एक बार फिर कहना चाहूँगा, बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी को।
अच्छा, योगी सरकार को दस में कितने नंबर देंगे?
मैं तो दस में से दस दूंगा साहब।
आप कितने देंगे?
दस में से ग्यारह।
आप?
दस में से दस।
दस में दस।
दस में से नौ।
दस।
अजी बारह पे पहुँचो साहब, काम बढ़िया चल रहा है, खूब बढ़िया।
दो।
पूरे ही नंबर हैं और योगी सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है। मेरा सरकार से एक गुजारिश है कि किसान सम्मान निधि से जो लोग किसान छूटे हुए हैं उनको लिए सरकार थोड़ा सा अपने शासन प्रशासन में अपनी जो है अपना आदेश जारी करे या कोई तरीका करे, छूटे हुए किसान हैं उनको भी सम्मिलित किया जाए। इसी प्रकार कुछ राशन कार्ड हैं जिसमें पात्र लोग वास्तव में छूटे हुए हैं, उनको कार्ड बनाने के लिए बहुत ही बड़ी हमें कवायद करनी पड़ती है। तो मैं योगी जी से और पूरी सरकार से ये गुजारिश करूँगा कि ऐसे छूटे हुए लोगों को जो पात्र हैं और उनको हर योजना का लाभ मिलना चाहिए, इसके लिए थोड़ी सी शासन और प्रशासन में थोड़ा सा अपना शक्ति करें। बाकी की यहाँ बहुत अच्छा काम चल रहा है। मेरा गांव में जो है मुझे यहाँ परफॉर्मेंस ग्रांट मिली हुई है, उसके द्वारा मैंने पूरे गांव को जो है एकदम से पक्का कर दिया है। नाली खरंजे सब पक्के हैं हमारे यहाँ। एक बहुत बड़ा नाला है जो लघु सिंचाई विभाग का है और जो पिछले गांव से होकर के आता है, तो उसके लिए हम सी डी ओ साहब और डी एम साहब के यहाँ बार बार हम लिखित में दे रहे हैं कि साहब इसको थोड़ा पक्का करा दीजिए, क्योंकि उसके आसपास रहने वाले जो लोग हैं और वहाँ जो पानी वो निकालते हैं उस नाले के आसपास के नलों से या खेचुओं से, तो वो पानी भी ख़राब होता जा रहा है। इसलिए हमारा सब डीएम साहब से और उनसे मैंने बार बार लेटर लिख के कहा है, तो बार बार आश्वासन मिल रहा है, लेकिन उस पर कोई अभी कार्रवाई नहीं हुई।
तो ये agra के गांव मलपुरा की स्थिति है। लोग खुश हैं, लेकिन कुछ उम्मीदें भी हैं जो उत्तर प्रदेश सरकार को पूरी करने के लिए ये सब उम्मीद लगाए हुए हैं। अरविंद शर्मा, agra, UP Tak.